36 गर विधान सभा में अच्किसानों की आत्म हत्या और मौावज़े का मामला भी जोर शोर से उठा प्रश्नकाल में भाजबा विधायक कृष्ण मूर्ती बांधी ने से लेकर सवाल किये भाजपा विधाय को ने जानना चाहा कि क्या सरकार किसानों के आत्महत्या पर मौवजा देया जाने का नियम बनाएगी बाद में पत्रकारों से चर्चा करते हुए नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने सवाल किया कि जिस प्रदेश में सरकार अपने आपको किसानों की सरकार कहे वहाँ के किसान आखिर क्यों आत्महत्या कर रहे हैं उन्होंने कहा कि आगे किसानों के सामने ऐसी स्थिती ना आए इसके लिए कार्य यूजना बनाई जानी चाहिए लेकिन सरकार ऐसा करने में असफल रही है लगभग 570 किसान आत्महत्या किये हैं इस बात को मंत्री जी ने स्विकार किया है जवाब में दिया है और 570 किसान मतलब यह बड़ी बात है कि जिस प्रदेश में किसानों की सरकार अपने आपको कहलाए किसानों के परते सहर दर्ता की बात करे और किसानों के परते उद्गार ब्यक्ट करे उस प्रदेश में आखिर किसान आत्महत्या करने के लिए विवस क्यों हो रहा है जब लखिमपूर खिरी के मामला आते है तो 50 लाख रुपए मुख्य बंतरी उनको दे सकते हैं और आज इस बात को उठाया गया कि यहां के लिए मुख्य बंतरी क्यों नहीं दे सकते हैं जब वहां के किसान को दे सकते हैं लेकिन ये साहर दर्ता मुख्यमंत्री को बता रहा है कि 36 गड़ के किसान मर रहे हैं ना उनके परिवार से मिलने के लिए जा रहे हैं ना उनको दो बातें सब्द बोल रहे हैं और नहीं उनके लिए घोश्णा किये ये सरकारों के नहीं बलक नहीं कृशी मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा कि भाचवा शासनकाल की तुलना में प्रदेश में अपकिसानों द्वारा आत्महत्यार के जाने के मामलों में कमी आई है। प्रदेश में जनवरी 2019 से फरवरी 2022 तक 570 किसानों ने आत्महत्या की है। इसमें से केवल दो किसानों ने कृशीगर वजहों से जान दी है। जान दी है।